सो गाइस, आज से ऑनलाइन ऑर्डर स्टार्ट हो चुका है। Amazon और Flipkart जैसी बड़ी-बड़ी कंपनियों ने आज से ऑर्डर लेना स्टार्ट कर चुके हैं। तो बहुत सारे लोगों ने मुझसे क्वेश्चन किया था और आज मैं आपके ऑनलाइन शॉपिंग से रिलेटेड जो भी आपके डाउट है वो क्लियर करने वाला हूँ, रेड, Green और Orange Zone से रिलेटेड। इसके अलावा ऑनलाइन रिफंडेबल पॉलिसी के बारे में बात करेंगे। इसके अलावा मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट बात बताऊँगा जो आपको ऑनलाइन शॉपिंग के दौरान करनी चाहिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं, बहुत सारे लोगों ने मुझसे क्वेश्चन किया था कि मैं lockdown से पहले एक फ़ोन बुक कराया था या फिर कोई भी प्रोडक्ट बुक कराया था, वो ऑर्डर कैंसिल नहीं हुआ है लेकिन वो ऑर्डर हमारे तक नहीं पहुँचा है। तो मैं आपको बता दूँ, जहाँ जो एरिया है वो उस हिसाब से वो प्रोडक्ट आप तक दो या चार दिन के अंदर पहुँच जाएगा, क्योंकि आज से उन्होंने काम स्टार्ट कर दिया है। तो जो भी उनके वर्कर हैं वो आपके घर तक आपका जो प्रोडक्ट है वो सही सलामत पहुँचा देंगे। इसके बाद मेरे पास सेकंड क्वेश्चन आया है रेड, Green और Orange Zone के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Green Zone के बारे में। तो Green Zone में आप कोई भी प्रोडक्ट मंगा सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन मैं आपको बता दूं, जो भी प्रोडक्ट आप मंगाओगे तो उसमें आने में थोड़ा टाइम लग सकता है, क्योंकि जो उनके जो वर्कर है वो लिमिटेड काम कर रहे हैं, काम बहुत ज़्यादा वर्कर के साथ नहीं किया जा रहा है, तो इसलिए जो है प्रोडक्ट आने में थोड़ा टाइम लग सकता है। इसके बाद बात करते हैं Orange Zone के बारे में। तो Orange Zone में भी आप कोई भी प्रोडक्ट मंगा सकते हो, वही प्रॉब्लम होगा। जो भी आपने प्रोडक्ट पहले से मंगा लिया है वो आपको दो या चार दिन के अंदर मिल जाएगा, लेकिन अभी आप कोई भी प्रोडक्ट मंगाओगे तो उसमें आपको सात या आठ दिन का टाइम लग सकता है। लिमिटेड वर्कर काम कर रहे हैं, कोई भी प्रोडक्ट आप मंगा सकते हो। अब बात करते हैं Red Zone के बारे में। तो आप Red Zone में हो, इसलिए जो भी आप प्रोडक्ट मंगाओगे वो आपके डेली इंपॉर्टेंट काम का ही होगा, वही आ सकेगा और कोई प्रोडक्ट आप मंगा नहीं सकते। इसके अलावा और भी मैं आपको बता दूं, जो रिफंडेबल पॉलिसी के बारे में बोल रहे थे, तो फ्रेंड्स जो भी आप नेसेसरी चीज़ मंगा रहे हो, जैसे कि आप जो भी ग्रोसरी आइटम मंगा रहे हो या फिर मास्क मंगा रहे हो और वो आप लेके यूज़ कर लेते हो और उसको आप रिफंडेबल करना चाहते हो, Return करना चाहते हो, तो वो Return नहीं होगा। और ये सभी डाउट्स आप क्लियर हो चुका है। अब एक सबसे इंपॉर्टेंट बात करते हैं पेमेंट के बारे में। तो Payment Method में जो भी ऑनलाइन जो भी कंपनी है उन्होंने साफ कर दिया है कि जो भी पेमेंट होगा वो ऑनलाइन पेमेंट होगा, तभी हम ऑर्डर को एक्सेप्ट करेंगे, वरना कोई भी ऑर्डर एक्सेप्ट नहीं होगा। ये Amazon ने साफ कर दिया है और मैंने भी खुद ऑर्डर चेक किया है तो उसमें बताया कि पीओडी एक्सेप्टेबल, इसके बाद सीओडी नॉट एक्सेप्टेबल लिखा है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे बता सकते हो। और आप अगर हमारे चैनल में पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कीजिए। I hope you like this video. Thank you.